हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे रमज़ान के लिए कुछ स्पेशल स्नैक्स। तो एक ही तरह के Bread की रेसिपीज़ बना बनाकर आप बोर हो गए हैं तो कुछ नया ट्राई करें, कुछ नए डिज़ाइन से आप बनाएं Bread की रेसिपीज़। बहुत ही क्रंची और बहुत ही टेस्टी है खाने में। आप एक बार बनाएंगे तो रमज़ान में आप कई बार इसे बनाना पसंद करेंगे। तो इसकी रेसिपी देख लेते हैं हम। इसके लिए क्या-क्या सामान चाहिए हमें। तो मैंने इसके लिए करीब सात आठ आलू मैंने बॉईल कर लिए थे। तो आलूओं को हमें अच्छे से मैश कर लेना है। आप चाहे तो इन्हें ग्रेट कर लें या फिर हाथ से मैश कर लें। अच्छे से हमें आलूओं को मैश कर लेना है। तीन हरी मिर्ची काट लिए मैंने इसके लिए, हरा धनिया ले लिया है और दो मीडियम साइज़ के प्याज को हमने बारीक काट लिया था। तो आप चाहें तो और भी बारीक चॉप कर सकते हैं, लेकिन हमको इसको स्टफ़ ही करना है तो आप इतना ही मोटा रहने दें प्याज को। अब हम ये जो हमने आलू लिया है, आलू को थोड़ा सा फ्राई करना है हमको। तो मैंने तेल गरम कर लिया था एक चम्मच, उसमें हमने एक चम्मच Jeera डाल दिया है, थोड़ा सा Hing डाल दिया है और ये जो दो प्याज हमने काटे थे इस प्याज को हम इसमें ऐड कर देंगे। तो एक मिनट हमको इसको स्टर करना है और उसमें थोड़ा हरी मिर्च भी डाल देंगे साथ में और दोनों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हरा धनिया हम एंड में डालेंगे इसमें। आप चाहें तो साबुत धनिया जो होता है, साबुत धनिया और सौंफ चाहें तो इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने वो ऐड नहीं रखा है, इसके स्टफिंग को बहुत ज़्यादा सिंपल रखा है तो बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बहुत जल्दी बन जाएगा ये। और आधा चम्मच आप इसमें मिर्ची डाल दें, तो ये छोटा चम्मच है इसलिए मैंने एक चम्मच भर की मिर्ची ली है। और थोड़ा सा हल्दी डाल दिया है कलर के लिए, हल्दी ऑप्शनल है। और इसको मिक्स कर देंगे। अगर आप साबुत धनिया डाल रहे हैं थोड़ा सा उसको पीस कर दरदरा, तो आप इस टाइम पे ऐड कर दें उसमें। फिर इस मसाले को थोड़ा सा भून के, ताकि हल्दी कच्ची ना लगे हमें, मैश किए हुए आलू डाल देंगे। और जो मोटे होंगे आलू, इसमें हम चम्मच से इसको अच्छे से मैश कर देंगे। अब ऊपर से नमक डाल दें। नमक डालने के बाद में हम इसे दो तीन मिनट तक चलाएंगे बस, और फिर इसे बंद कर देना है। मैंने इसमें आधा चम्मच भुना हुआ Jeera डाल दिया है। तो भुना हुआ Jeera नहीं हो आपके पास तो जीरे को भून कर और उसको पीस लें आप, फिर उसे डाल दें इसमें। जब ये गैस फ्लेम ऑफ कर दें आप तो इसमें हरा धनिया ऐड कर दें। तो अब इसे मैंने ठंडा होने के लिए रख दिया है बाउल में। अब हम Bread ले लेंगे। तो मैंने वाइट Bread लिया है, आप आटा वाला Bread भी यूज़ में ले सकते हैं। अब इन Bread को तीन Bread स्लाइसेस एक साथ रख के मैंने इसके एजेस कट कर लिए हैं, चाहे तो आप एक एक करके कर लें। तो इसको हम चाकू से काटेंगे तो ये इजीली हट जाएगा। तो इस तरह से सबके एजेस हटाने के बाद में हमने एक एक Bread को इस तरह से बेलन से फ्लैट कर दिया है। उसको थोड़ा बेल दें आप तो ये बिल्कुल फ्लैट हो जाएगा Bread.
तो ये हम जब इसको डिज़ाइन देंगे तो वो इजीली बन जाएगा। ये फ्लैट हो गया है Bread. अब इसको हम इस तरह से ट्रायंगल में कर लेंगे और ये देखिए इस तरह से आपको कट लगाना है चाकू से। तो पूरा नहीं लगाना है, बस थोड़ा सा कॉर्नर पे लगाना है। इसी तरह से हम दूसरी तरफ से भी फोल्ड कर कर और कॉर्नर में लगा देंगे। और बीच में हमने थोड़ा मोज़रेला चीज़ को कट कर लिया है, तो वो चीज़ को हम बीच में रखेंगे इसमें। और ये जो हमने आलू की स्टफिंग तैयार की है, ऊपर से हम उस स्टफिंग को लगा देंगे। और ये जो Bread के एजेस हैं, इस पर हमें थोड़ा पहले पानी लगाना है, क्योंकि इस तरह से आप लगाएंगे तो ये खुल जाएगा, सही से लगेगा नहीं। तो आप इसलिए पहले मैंने इसको ऐसे ही चिपका कर देखा तो वो थोड़ा चिपक नहीं रहा था। फिर मैंने इसको थोड़ा पानी डालकर गीला किया, फिर ये इजीली स्टिक हो रहा था यहाँ पे देखिए। तो ये आराम से आप इस तरह से प्रेस कर दें इसको, तो ये दब जाएगा और एकदम फ्लावर वाला डिज़ाइन हो जाएगा। आराम से थोड़ा अच्छे से इसको प्रेस करें ताकि ये फ्राई करते वक्त खुले नहीं। इसी तरह से हमने दूसरा Bread का स्लाइस लेकर उसको भी इसी तरह फोल्ड कर कर और कट लगा दिया है। तो पहले हम थोड़ा पानी डाल देंगे। तो स्पून से मैंने थोड़ा थोड़ा ही पानी डाला है, बहुत ज़्यादा गीला नहीं करना है इसको, बस थोड़ा सा गीला कर दें साइड से आप कॉर्नर में। बीच में थोड़ा सा चीज़ डाल देंगे हम और ऊपर से आलू की स्टफिंग रख दें और इस तरह से इसको चिपका दें। तो अब हमने गीला कर दिया है तो ये इजीली चिपक जाएगा। और हमने इसको बेलन से एकदम फ्लैट कर दिया है Bread को, तो ये इस तरह से डिज़ाइन बन पा रहा है। अगर आप बेलन से नहीं बेलेंगे इस Bread को तो ये बनेगा नहीं, फूला फूला Bread रहेगा और डिज़ाइन नहीं बन पाएगा। और ये गीला होने से देखिए आराम से एकदम से चिपक गया है। इसी तरह हम बाकी की सारी स्लाइसेस तैयार कर लेंगे। इसी तरह से मैंने करीब पाँच छः फ्लावर्स बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब हमने जो इसके साइड के एजेस कट किए थे उसको वेस्ट नहीं करेंगे, उससे हम Bread क्रम तैयार करेंगे। तो मैंने जार में Bread के साइड्स के एजेस ले लिए हैं और इसको हमें ऐसे ही पीसना है, पानी वानी कुछ नहीं डालना है। Bread क्रम तैयार हो गया है, इसे मैं एक बाउल में निकाल लूँगी। अब हमने गेहूं का आटा ले लिया है जिसमें हम ये Bread को डिप कर कर फ्राई करेंगे। तो हमने बेसन नहीं लिया है, आटा लिया है। तो करीब मैंने तीन चम्मच, ये जो छोटा चम्मच है इससे तीन चम्मच मैंने गेहूं का आटा ले लिया है। उसमें हरा धनिया काट कर डाल दिया है, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल दिया है करीब आधा चम्मच, आधा चम्मच मैंने इसमें नमक डाल दिया है और थोड़ा सा मैंने इसमें तिल डाल दिया है। तिल ऑप्शनल है और मिर्ची आप ज़्यादा पसंद करते हो तो चिली पाउडर भी डाल सकते हैं आप। तो देखिए ये इतना गाढ़ा होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए ये बैटर। अब ये हम जो Bread के फ्लावर्स बनाए हैं हमने, ये हम इसमें डिप करेंगे, फिर Bread क्रम लगाएंगे ऊपर से और इसको हम डीप फ्राई करेंगे। तो तेल मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है गैस पे और इसके ऊपर थोड़ा सा मैंने हरे धनिए की पत्तियाँ लगा दी हैं। आप चाहें तो प्याज और लगा सकते हैं इसमें आलू के ऊपर। अब ये एक फ्लावर उठाएंगे, इसमें हम डिप करेंगे। तो इस तरह से आप इसको पकड़ें और इसे Bread क्रम में डिप लगा दें। आप Bread क्रम लगाएं अच्छे से इसके ऊपर।
और तेल अच्छे से गर्म कर लें आप। गरम तेल में मैंने ये फ्राई होने के लिए डाल दिए हैं। फिर गैस फ्लेम आप मीडियम पे कर दें और इसी तरह से मैंने बाकी के सारे डिप कर कर और ब्रेड क्रम लगाकर फ्राई कर लिए हैं। ये खाने में बहुत ही बढ़िया टेस्ट है इसका, बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होते हैं। और आप इफ़्तार में बनाना चाह रहे हैं शाम में, तो आप ये दोपहर में इस तरह से फ्लावर वाला डिज़ाइन बनाकर रख लें और इफ़्तारी से 10 मिनट पहले आप इसको फ्राई कर लें। इस तरह से बहुत जल्दी बन जाएंगे और बहुत ही टेस्टी लगते हैं। पाँच छः मिनट तक हम इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे ताकि ये अंदर तक अच्छे से सिक जाए और ऊपर से एकदम क्रिस्पी बनकर तैयार हों। तो खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। इफ्तार में आप ज़रूर ट्राई करें इसे। और आप एकदम नहीं बनाना चाह रहे हैं, दो तीन दिन बाद बनाना चाह रहे हैं, तो इस तरह से बनाकर स्टोर करके रख लें और इफ्तारी से दस पंद्रह मिनट पहले आप इसे फ्राई करके सर्व करें। या फिर ऐसे ही आपको कभी भी छोटी मोटी भूख लग रही हो, कुछ चटपटा खाने का मन करे, तो आप ये ब्रेड के नए रोल्स को ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट्स में बताइएगा ज़रूर कैसी लगी है मेरी रेसिपी ब्रेड वड़े के नए डिज़ाइंस और एकदम क्रिस्पी गेहूं के आटे से बनाए हमने एकदम चीज़ी ब्रेड वड़ा। तो आप ट्राई ज़रूर करिएगा और कमेंट्स में बताइएगा ज़रूर कैसे लगी है मेरी ये चीज़ वड़े के नई रेसिपी। ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियोस को देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें, चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।